हेलो एवरीवन, आज हम लोग farther और further, इस पे बहुत कंफ्यूजन होता है। कई स्टूडेंट्स, कई टीचर ये बार बार क्वेश्चन पूछते हैं कि सर farther और further में डिफरेंस क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि farther और further इन दोनों का जो मतलब होता है, दोनों दोनों की जो मीनिंग है, उसका मतलब होता है आगे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जो farther शब्द है, F A R T H E R, ये फॉर का कंपैरेटिव डिग्री है। फॉर यानी दूर, farther उससे दूर और फारदेस्ट सबसे दूर। फॉर, farther, फारदेस्ट। लेकिन इसका यूज आगे के लिए भी होता है। ये एक्चुअल फिजिकल डिस्टेंस को बताता है, जो डिस्टेंस है, जो दूरी है, उसको ये डिनोट करता है। His house is farther than my house from here, यानी किसी का घर है वो थोड़ा दूर है और उसके करीब मेरा घर है, और यहाँ से यदि उसको काउंट किया जाए तो हम ये बोलेंगे his house is farther than my house from here. इसका दो यूज होता है। Farther एक एडजेक्टिव के रूप में, एडजेक्टिव के रूप में यूज होगा। His house is farther than my house from here. यहाँ पे देखिए farther हाउस की विशेषता बता रहा है कि दूर है, इसलिए एडजेक्टिव के रूप में यूज हुआ। एक और सेंटेंस देखते हैं, she went 2 kilometre farther from the actual distance. यहाँ पे जो farther है वो वेंट को डिनोट कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। वेंट वर्ब है तो वर्ब को जब डिस्क्राइब कर रहा है तो ये होगा एडवर्ब। Farther दो रूपों में Parts of Speech में रहता है, एक एडजेक्टिव के रूप में और दूसरा एडवर्ब के रूप में। अब आइए जानते हैं further. Further मीन्स भी आगे होता है, लेकिन इसमें फिजिकल डिस्टेंस को हम डिनोट नहीं करते। फिजिकल डिस्टेंस का यहाँ पे कोई बातचीत नहीं होती और इसको मापा भी नहीं जा सकता, इसको मेजर नहीं किया जा सकता। Further को मेजर नहीं कर सकते, farther को मेजर कर सकते थे लेकिन further को नहीं करते, क्योंकि फिजिकल डिस्टेंस का वर्णन इसमें नहीं होता। इसको भी तीन रूपों में यूज करते हैं इंग्लिश में, एक एडजेक्टिव के रूप में, एक एडवर्ब के रूप में और वर्ब के रूप में। तीनों में further का यूज हम करते हैं। उसको हम देख लेते हैं कि ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, एडवर्ब का काम कर रहा है कि वर्ब का काम कर रहा है। जैसे देखते हैं एडजेक्टिव, एडजेक्टिव में कैसे यूज होता है further. जैसे further education, further information, further details, further consideration. मैं आगे की सूचनाएं चाहती हूं, मैं आगे की सूचनाएं जानना चाहता हूं। I want to know further information, I want to know further information.
मैं आगे के डिटेल जानना चाहता हूँ। I want to know further details. तो यहाँ पे further आप देख रहे हैं एडजेक्टिव के रूप में यूज हुए हैं क्योंकि नाउन की विशेषता बता रहे हैं। यहाँ पे एजुकेशन, डिटेल्स, इंफॉर्मेशन नाउन है। अब आइए जानते हैं एडवर्ब के रूप में further कैसे यूज करते हैं। जैसे moved further, study further, complain further, research further. He moved further, वह आगे बढ़ा, ही मूव्ड further. यहाँ पे further मूव की विशेषता बता रहा है, मूव यहाँ पे वर्ब है इसलिए एडवर्ब है ये। आइए जानते हैं further का यूज वर्ब में कैसे करते हैं। Further my career, further my education. Further का यूज हम वर्ब में भी कर सकते हैं एक्शन वर्ड के रूप में। I want to further my education, मैं अपने एजुकेशन को आगे बढ़ाना चाहता हूं। I want to further my education. अब यहाँ पे further वर्ब के रूप में यूज हुआ है, एक्शन वर्ड के रूप में यूज हुआ है, इसलिए further यहाँ वर्ब का काम कर रहा है। Further यानी आगे बढ़ाना। मैं अपने कैरियर को आगे बढ़ाना चाहता हूँ, आगे बढ़ाना चाहता हूँ, आगे बढ़ाना यानी further. I want to further my career. मैं अपने ब्रांच को बढ़ाना चाहता हूँ, I want to further my branch. मैं अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहता हूँ, I want to further my knowledge. तो इस तरह से farther और further का जो यूज होता है इंग्लिश Grammar में, इंग्लिश बोलने में, इंग्लिश स्पीकिंग में, आप देख लिए। Farther दूर की वस्तुओं के लिए, यानी कि farther का यूज फॉर के सेंस में है, दूर के सेंस में है, ये फॉर का कंपैरेटिव डिग्री है। और further आगे एडजेक्टिव के रूप में, एडवर्ब के रूप में और वर्ब के रूप में यूज करते हैं। जितने भी इसमें एग्जाम्पल मैंने दिए हैं उसको बहुत ध्यान से आप देखिएगा और इस तरह के कुछ और हिंदी एग्जाम्पल्स लेकर के उसको ट्रांसलेट करिएगा। इसकी, अ, इसमें आप बुक्स की भी मदद ले सकते हैं। बुक्स में जितने भी further और farther के एग्जाम्पल्स हैं, जो भी एक्सरसाइजेस हैं उसको आप करेंगे। यदि कोई कंफ्यूजन होता है further और farther में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, उन कमेंट्स को निश्चित रूप से रेक्टिफाई किया जाएगा। So keep learning, happy learning.